अजय के लिए थेंक यू, इंजॉय कीजिए आप क्या पी हैंगे? मैं क्या पी हूँगा? तुम जरा मेरे साथ हूँ तुम क्या कर रही हो? बताओ मुझे चिनार अंदर आओ, अराम से बात करते हैं तो प्राक नहीं ये जॉब हासिल करकी बहुत होश्यारी दिखाए इस तरह वो अंडर अब्जर्वेशन भी रहेगी और सेल्फ मेड औरत के डिवास हासिल करना भी आसान है वरना क्यों वो ये जॉब करती? हेरिंग के पहली अपिल दुहफ़े बात है डिवास के बारे में ही बात करने आई थी ऐसा लगता है ऐसा लगता है? मैंने आपको अंदाजे लगाने के लिए नहीं लेर इंफिर्मेशन देने के लिए आपको रखम दी है मुझे फॉरण इस केस से मतलिक सारी इंफिर्मेशन चाहीं प्लीज क्या मतलब तुम्हारा तोपरक? चिनार मैं जॉब की तलाश मेती तुम जानते तो हो पर यहाँ पे क्यों? क्यों नहीं? क्योंके क्योंके तुम उसकी क्लाइंट हो चिनार इसमें हर्च क्या है? मिस्टर होकान जान देते के मैं जॉब डून रही हूँ उन्होंने ओफर दी और मैंने कर ली क्या मतलब यहाँ आने वाले को तुम चाय देती रहोगी? हाँ चाय, कॉफी, बरतन धोना, साफाई करना वैसे भी घर पर यही काम करती थी, मेरे लिए कुछ भी डिफरिंट नहीं है देखो, मुझे तुमारी जॉब से कोई प्रॉब्लम नहीं पर तुमें इसकी जुरूरत नहीं है चिनार मुझे रेंट पे करना है हुकान से बात करने आया हूँ और मुझे नहीं बताद है कि यासमीन यहां होगी यह इत्वाकी मुलाकात है या नहीं? हाँ, इत्वाक है बदकिस्मती से इत्वाक है खेर चिनार मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता बताओ क्या प्योगे, मैं तुम्हारे लिए बनाओ तो प्राग डिवास लेने पर काइम तो है न? क्यूंके चिनार उसे डिसकरच करने की पूरी कोशिश करेगा नहीं, क्यूंके तो प्राग के सामने इस तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है सिर्फ मिस्टर चिनार अगर इस शादी को बचाने के लिए जजज को कन्वेंस कर लेते हैं तब ये केस कुछ लंबा हो जाएगा क्या मतलब आपका काम है जजज को कन्वेंस करना मिस्टर ओकान? आप भी नहीं चाहेंगे कि मेरा बच्चा बाप के बगए रहे चलो मैं चलता हूँ फिर तुम ऐसा करो अपनी मीटिंग के बाद मुझे कॉल करना हम लंच पे बात कर लेंगे चिनार बैठ जाते ऐसा कोई शुनिये जिसा हम ना जानते हो बात कर लो ऐसा कोई टॉपिक नहीं है जिसके बारे में तुम नह जानती हो मैं आपको कॉल करनूंगा मस्त चिनार अरे आपका मेमान अभी तक गया नहीं शरफ खानम मैं आपी को देखने जा रही थी एक बार खानम नहीं सिद्कू बाग में बैठा है तो प्राग से ताजियत करने के लिए कह रहा था मैंने बता दिया कि वो देर से आएगी दरशल मैं नहीं चाहती एक दफ़ा फिर उनका आमना सामना हो जैसे आपकी मरसी और ये कि वो चनार से डिवोर्स ले रही है मैंने ये नहीं बताया यानि उसकी सोच में हो के चनार यहीं रहता है तो जादा वहतर होगा अगर आप मेरा भरम रखने तो मुझे बहुत खुशी होगी मिसस इकपाल ठीक है मगर क्यों शरफ खानम वो आदमी तो सिफ ताजियत के लिए आया है ना है तो लेकिन सिद्कू उल्टे दिमाग का लड़का उसको कुछ पता नहीं चलता मैं उसे बहुत अच्छी तरह जानती हूँ अगर तलाक के बारे में जान गया तो बिला वज़े तोप्राग से उमीदें बांद लेगा अहां क्या मतलन बशरफ खानम तोप्राग अगर उसके साथ खुश होती तो भी तलाक ना लेटी ऐसा ही है ऐसा ही है सित्कु ने वक्त पर तलाक ना देकर तोप्राग को बहुत परिशान किया था जब देखा कि तोप्राग अपने फैसे पर डटी हुए तब मजबूरन तलाक दी यानि आप ये कहना चाह रही है कि इस शक्स का आना खैर की अलामत नहीं है ठीक है मैं किसी का गुनाप में सर नहीं लेना चाहती बलकि इन चीजों से दूर रहना चाहती हूँ क्या ये बहतर नहीं होगा कि हमें कोई तद्बीर कर लेनी चाहिए वक्त से पहले सही कहाना आप कैसे चाहती है वैसे ही होगा शरफ साहबा अम्मी जान आपने की जहमत करी? खेर से पियो. तोपराक ने हुआ हैं क्या? मुझे नहीं पता. मैं जानता हूँ. मुझे यकीन है ये सिब पुछ तोपराक के हाथ से हुआ होगा. उसने हमारे छोटा सा बगीज़ा भी जन्न जैसा बना दिया था. रमजी बाबा कैसे हैं? बहुत अफसुर्दा होंगे हववा की मौत पर. अफसुर्दा कैसे नहीं होंगे? जैसा भी है बाप है. मैं क्या बताओं जैसे मैंने सुना मेरा दिमाग घूम गया? हववा की मौत पर कोई जुमला भी आपके सबर का बाइस नहीं बन सकता. मेरा ख्याल था कि हववा को और हमारा साथ हमेशा रहेगा. मगर तक्दीर इलाही, अल्ला तो प्राग को सलामत रखे. आमीन यारब. कहा है इस वक्त तो प्राग? मुम्किन हो तो उससे मिलू मैं. आँ, नहीं, जहमत मत करो बेटा. वो आ जाएगी तो मैं बता दूंगी उसको. कैसी जहमत भला मीजान? इस बड़े शहर में हमारा इपुसरे के लावा कौन दोस्ते भला? आप एड्रेस सुदे मुझे. यकीन करो मुझे नहीं पता. अब तो तुम भी बिसनिसमेन बन चुके हो. तुम्हारे काम का हर्श नहों. नहीं, नहीं, मैं बिल्कुल आराम से उशहर पावा. मेरा बॉस मुझे पर फिदा है. मेरा एक कदम मुल्क से बाहर रहता है. ठीक है, अल्ला बेहतर करे. यकीन करो, उसका अड्रेस नहीं पता मुझे. और फिर तो प्राग के आने का कोई फिक्स टाइम भी नहीं है, बेटा. खेर कोई मसला नहीं. मैं फिर दुबारा हूँगा. किसी चीज़ की ज़रूद है मामा? शुक्रिया मेरे बिच्चे. अल्ला तुमारे रास्ते खोले. देखिए मेरा फून नमर है. रात में दिन में जब भी जुरुत पड़े आप बगहर जिज़क के मुझे फून कर लीजेगा. मालू मैं तुप्राग डाइवॉर्स ले रही है. चिनार अफंदी भी यहां पर मौचुद नहीं है. रमजी बाबा भी नहीं है. अगर आपको घर पर किसी मर्द की जुरुत पेशाए तो बगहर जिज़क के मुझे फून कीजेगा आप ठीक है? तुम बिल्कुर परेशान मत हो. तुमने कहा समझो हो गया. क्या मतलब मामा ये तुमेरा फर्ज है. आप सलामत रहें दुप्राग को मेरे सलाम कहीगा. एक तुम्हारी कमी थी. या अल्लाह या रसूल अल्लाह. इस कमरे में हमारी बार्ची के ही खत्म हो जानी चाहिए. मैं हर्गिस आपरेशन नहीं करवाँगी. अगर इसका कोई और हल होता तो मैं आपको शुरू महीं बता देता मिस्स अमरत. ठीक है, मैं आपके अंदेशे से वाकिफ हूँ. आप कुछ देर के लिए रिलेक्स हो जाएं. फिर मैं आपको बता दूँगा कि आपरेशनल ट्रीट्मेंट कितना जरूरी है. नहीं, आपरेशनल नहीं करवाँगी. मिस्स अमरत, ये एलाज सिर्फ मेडिस्स से नहीं हो सकता. देखें, हर चीज़ के तलाफी हो सकती है. हमारी अवलीन तरजी इस बिमारी से निजात हासिल करना है. बाकी मेडिस्स बाद में इस्तमाल हो सकती है. आपने जो कहना था कह दिया, रॉक्टर साब. ये मैं हूँ. बिमार भी मैं ही हूँ. और जिबावी मुझे ही करना चाहते हैं. और मैं कहा रही हूँ कि मैं नहीं चाहती. मगर आपकी सेहत के लिए? मैं अधूरी औरत नहीं बनूँगी. मैं कुछ नहीं करवाँगी. आप समझ के? बिल्खसूस अगर मैं आपरिशन करा भी लूँ. तो क्या मैं चीक हो जाओंगी? क्या कैंटी देते हैं आप मुझे? मतलब ये कि हम एक जैसा सोच रहे हैं. इसलिए मेरा फैसला पक्का है कि मैं आपरिशन नहीं कराओंगी. आप हकीकत तस्लीम करें. कह दें आपके सब कुछ खत्म हो क्या मेरे लिए बूले? शुरू में आपने मुझे बताया था कि सब कुछ नॉर्मल है, अब आप मुझे अदूरी औरत बनाना चाहते हैं. उस वक्त अपने आपको क्या मैसूस करूंगी? आइना कैसे देखूंगी मैं हाँ डॉक्टर? दरसल उस वक्त में जित्दर जी मर जाओंगी. बिल्कुल अदूरी हो जाओंगी, बिल्कुल खत्म होकर रह जाओंगी, मैं नहीं चाहती है सब. आपके हाथ सलामत रहें. जानती हो, तुमने एक बहुत अच्छी जॉब का इंतखाब किया है. कम्प्यूटर के आगे बैठी हुई एक बिचारी सी औरत जिसको सही से कम्प्यूटर का इस्तमाल तक करना नहीं आता, उसके बजाए एक बावर्चन होना जादा अच्छ है. अच्छा फैसला है. इत्तफाकिया मिलना जादा अच्छा नहीं रहा. मेरे लिए कोई मसला नहीं. मैं यहां अपनी मेहनत से पैसे कमाती हूँ. चिनार यहां क्यों आया था? केस के लिए कोई जरूरी काम था? वो यहां केस के बारे में बात करने आया था लेकिन यासमीन यहां थी तो कोई बात नहीं हो सकी. अगर आपको भूख लगी हो तो सैलिट तयार है. काफी जादा अच्छी लग रही है देखने में तो. थैंक यूँ इसके लिए पर मेरी एक मिटिंग है मुझे जाना होगा. हेलो! मुझे कहती हो घर से निकलता ही फून करना और अपना मॉबाइल बन रखती हो? मुझे काम था. ठीक है. मैंने सुचा कि मैं घर से निकल कर तुम्हें रिपोर्ट दे दूँ. तो प्राग घर पर नहीं थी. जौप मिल गई उससे. हाँ मुझे मालूम है इस बारे में. मैडम अगर तुम्हें ख़वर थी तो मुझे यहां पर क्यों लाई तुम? उफ मुझे भी अभी मालूम हुआ यार. है शाम में वो घर आ ही जाएगी. एक काम करो. उसकी जौब वाली जगह पर चले जाओ. नए ने रुको एक मिनिट. मैं अभी तुम्हें काल करके बताती हूँ. अभी मैं काम में मस्रूफ हूँ. बाश्या को अपने कहफ से वास्ता होता है. तुम मेरे पैसे जमा करवाना मत भूलना. ओके ओके तुम तीस मर्तबा बता चुके हो. बाई. क्या हाल है तुमारा शर्फ खानम? शुकर है अलाका. यानि उस आदमी ने स्टंबोर में मस्तक्र टिखाना बना लिया है? मुझे इस बारे में कुछ पता नहीं है. पता नहीं इसको किसने बताया वो यहां पहुँच गया? मैं तो उसको खुद यहां देखकर परिशान हो गई. सच कह रही हूं वल्ला. मेरी अकल भी दंग रह गई है शर्फ खानम. वो आदमी इसके घर का एड्रेस भी जानता है. हादे लाता वा टहलता वा चलाया जैसे हर बात से बाकिफ है. उसे यहां का पता किसने बताया? कहीं तोपरा का ताकुप तो नहीं करता है वो. अल्ला बचाये मिस्स अद्पाल. नहीं, नहीं. नहीं मुझे क्या मालूँ? आपके फिक्रमन्द होने पर मैं भी परेशान हो गई. जूट क्यों बोलूँ? नहीं. यानि मुझे ही क्या पता? एक वक्ती पागल बना था इसका. लगता है अब अगल आ गई है. ऐसी जसारत दुबारा नहीं करेगा. आँ. यह वही है न तोपराग को छुड़ी मानने माना वहीं शखस है नहीं? मुझे अफसोस है. इकपाल मैडम, एक वक्त था तोपराग में इस शखस के आता हम बहुत तकलीफें उठाई थी. वाह बेटा वाह. अब मुझे याद आ गया. जब हम औरकुप गए थे, किसी मंगनी में जिसमें हम गए थे, अगर यह दुबारा मुसलत हो गया तोपराग पर तो? वो यहां तक आ गया, मुझे तो डर लग रहा है. नहीं, नहीं, मेरा नहीं ख्याल ऐसा होगा. उस वक्त उसने ऐसा पागल पना किया था, मगर अब ऐसा लगता है, उसे अकल आ गई है. यह ऐसी हरकत नहीं है, यह बारा की जाए. शर्फ खानम, आप इतने वसुख से यह बात कैसे कह सकती है? मैं उसे जब पहले देखती थी तो मुझे से खच्चा महसूस होता था, मगर अब काफी अकलमंदी का मुझारा किया है, उसने वज़ा कता भी बदली, और लगता है सुधर गया है पहले से. इसका रुज़ान था तोपरा की तरफ, मैं जानती हूँ, इसी यह तो मैं कमजोर पड़ गई थी. वल्ला मैं ठीक से यह मामला समझ नहीं सकी हूँ, मिसिस शरफ, उस आदमी की सोच यह रुज़ान से तोपरा का क्या वास्ता है, आप नहीं कहा उसने वज़ा कता बदल लिया, यानि लगता नहीं कि उसने माफ कर दिया होगा, खेर, मगर मैं अब तक आपके खच्चात का पीर करते, ठीक है रही हूँ ना मैं मिसिस शरफ, जी सर, तो क्या खाना पसंद करेंगे आप, आपने कुछ सेलेक्ट किया या मैं आपकी हेल्प करूँ, नहीं, तैंक यू, असल में, मैं वेट कर रहा हूँ, किसी का बाद में करूँगा, टीक है सर, जी अमी, कैसे हो बिटा, बस ठीक हो अमी, माप बताने कोई जरूरी बात, नहीं, कोई अहां बात नहीं है, मुझे तुम से एक बात करनी है, या तो तुम घर पर आ जाओ, या मैं दफतर आ जाती हूँ, मैं यही कहने वाली थी, हाँ, ठीक है अमी, आपके पास मैं बाद मे मीटिंग में जाना है, खुदा हाफिस, हमें वक्त जायकरना नहीं चाहिए, समझते क्या हो अपने आपको, हाँ, तो प्राक से क्या वास्ता है, आपको काम असान हो, मैं यहाँ एक जुरूरी काम से आई थी, तो सोचा अपनी कजन को और अपने शोहर को हाई कहती चलू, कैसी हो तो, आते हुए सादाद से मिली, हाई, वो रड़का कितना खुश है, यहाँ तक के, उसने अपने भाई के साथ इस वीकेंड पर आने का, भाई इससे पूछ कर प्रोग्राम भी बना लिया है, मुझे खबर है, एक्साइटिट हो ना, कहने का क्या मतलब है, मैं अपनी जगाँ ठीक हूँ, खेर, ये प्रोपोजल वाले सिलसले में अगर कहीं, मेरी ज़रूरत पड़े, तो तो मुझे कॉल कर सकती हो, मेहमद भी मदद करेगा, है तो ये एक नेक काम ना, कितनी सेलफिश हो तुम, है ना, केस की आने वाली डेट जल्दी मिल जाएगी, ये बताने के लिए मैंने कॉल की थी, मैंने आपको कॉल बेक करने का कहा था, आने का नहीं, सही, गल्दी मेरी है या नहीं, ऐसा नहीं है, आने से पहले मुझे कॉल कर दे थे, मैं तो प्राक का बता देता आपको, आपके लिए सप्राइस तो ना होता, देखो मैंने तुमें बताया था, कि तो प्राक एक समझदार लड़की है, और तुमने उसे नौकर बनाया है, उसका मेरे पास होना हमारे केस में असानी करेगा, तुम्हारे पास भी हर बात का जवाब है, हमारी एक दील हुई थी, अलगास होल्डिंग की तमाम करवाई को उसे कैसे चुपाऊगे, किचन वर्कर से अपने काम या बिजनिस के बारे में डिसकुशन करना मेरी आदत नहीं, मिस्टर चिनार, खुशाम दीद, तो क्या खाएंगे आप, डिसाइड कर लिया, मैन्यू देखने की फुरसत ही नहीं मिली मुझे, कुई बात नहीं, ये ट्राइ करके देखें आपको पसंद आएगा, हाँ, सुपर आफर है ये, मेरे लिए आपको छलकी भूलकी सिखाने की चीज़े लिए हैं, मिज़े खुशी होगी, ओके, इसके लिए कोई मैन्यू बगरा लाने की भी ज़रूरत नहीं है, आप मुझे पर ट्रस्ट कर सकते हैं, सर आपके लिए क्या लाओं, टैंक्यू मैं कुछ निखाऊंगा, तो प्राइग तुमारे पास काम नहीं करेगी, इसकी वज़ा क्या है, क्या मतलब वज़ा क्या है, मैं नहीं चाहता कि वो इस किसम के, इस किसम के काम करें, चाहे वगर अलाखे सर्फ करना, ये उसकी अपनी चॉइस है, और उसे इस काम से कोई परिशानी नहीं है, देखो, तो प्राइग मेरी बीवी है, और मैं तुम से कह रहा हूँ, वो तुमारे पास काम नहीं करेगी, ओके आप जैसा चाहें, खुशाम नहीं दियाजमीन मैडम, हेलो स्वीटी, लाले सो रही है क्या, जी हाँ, वो अभी उठी हैं सोकर, हाँ, ग्रेट, प्लीज उसकी सारी चीज़े समिट के, उसे मेरे पास ले आओ, आज मैं उसके साथ कुछ टाइम गजारूंगी, क्या कहा मैंने, तुम खड़े-खड़े क्या देख रही हो, जाओ जल्दी, कौन आया है, कौन चिख रहा है वहाँ आशा, मिस्यास्मी आई है, इकबाल मैडम, ओ, ये कहो ना नागन आई है डसने के लिए, ओ, इकबाल मैडम, मुझे लगा था कोटी फरोग करने के बाद, आपने, कहीं दूर अपनी दुनिया बसाई होगी, और हमें यहाँ कभी नज़र नहीं आएंगी, क्योंके यहाँ पर रही किसी भी चीज़ से अब आपका कोई तालूप नहीं, बंद करो अपनी ये बे तुकी बाते, मेरे मुझे लगने की जरूरत नहीं है, यहाँ क्यों नज़र आ रही हो, बस ये बताओ, खाला होने की हैसी ऐसे, मैं लाले के साथ कुछ टाइम स्पेंड करना चाहती हूँ, वागए? तो ऐसा करने में कोई प्राब्लम है क्या? नहीं, इसमें कोई हरच नहीं है, रड़के लाले को तैयार करके लाओ, ताकि वो अपनी खाला के साथ बागी ते में कुछ देर खेल ले, नहीं, बाग में नहीं, मैं उसे कहीं और लेकर जाऊंगी, और ये के जहां लेकर जाऊंगी वो जगा आपको पसंद आएगी, उसे उसके बाप के पास ले जाऊंगी, हम तीनों एक साथ बहुत अच्छा सा टाइम गुजारेंगे, एक दूसरे को समझेंगे, अगर आपको एतराज ना हो तो, बेटा, तयार कर दो लाले को, तुम भी इनके साथ जा रही हो, बिल्कुल नहीं, इसकी जरूरत नहीं है, नहीं बेटा, मैं लाले को तुम्हारे हवाले नहीं कर सकती, अँँँ, क्यों, आप भूल गएं क्या, अनकरीब आपका पोता होने वाला है, तुम्हारा हुलिया देखकर तो पता ही नहीं चल रहा, तुम नहीं उठा सकती बच्चे की समेतारी, अगर आप अपने पोते के बारे में डर रही हैं, तो आप फिकर ना करें, मिस इक्बाल, हाँ, ओ, मेरी अकल में ये बात नहीं आई, मैंने तो लाले के बारे में कहा था, तुम खुद, बड़ी मुश्कल से खड़ी हुई हो, इस हालत में तुम बच्चा बच्चा नहीं उठा सकती बिलकुल भी, नड़की चलो तयार करो लाले को, जल्डी करो, चलो, ऐसा मत करें खुदा के लिए, क्या हम डॉक्टर से ज्यादा जानते हैं, अगर आपको यहां से तसलिफ नहीं है तो, ठीक है, हमें काम करते हैं, किसी और डॉक्टर के पास चलते हैं, लेकिन आप इस तरह से जिदा करें, मिस्टर नजीब, मैं जिद नहीं कर रही हूँ, सिर्फ मैंने फैसला किया है, उसके मताबिक करने की कोशिश कर रही हूँ, कैसा फैसला, क्या मुझे नहीं बताएंगी जमरत मैडम, इस बीमारी का सबसे बड़ा हिलाज क्या है, मौत का सोचना, या मुकाबला करना, मैं भी यही करूँगी, अच्छी तरह सोचूँगी, ठंडे दिल से सोचूँगी, क्या पता केमोधरपी के लावा भी कुई इलाज है या नहीं, इसकी भी मालूमात हासल करूँगी, मुझे क्या खाना होगा, कैसा पीना होगा, मैं मालूम कर लूँ कि मिस्टर नजीब, आपको कोई नजले की विमारी नहीं है, आपको कैंसर है, देखो, देख रहे हो मिस्टर नजीब, ऐसा नहीं होता, नहीं होता, प्लीज, अगर तुम इसी तरह मेरे सबर सवार रहे, प्लीज, ऐसा मत करें, मिस्टर नजीब, हर चीज एक तरफ, और ये बिमारी एक खतरनाक चीज़ है, इसका इलाज लाजमी करवाना होगा, फिल वक्त हमारे लिए एक अच्छा मौका है, हमें हास्पिटल जलकर फॉरण इलाज शुरू करवाना चाहिए, दिर करने के बाद अफसोस करने का क्या फाइदा? सहत के साथ आपको जुआ खिलने की जाज़त नहीं दोगा मैं, और हमेशा याद रखिए रहे जिन्दगी, आपकी नहीं मेरी भी है, मिस्टर नजीब, आप क्यों मेरी बात पर ध्यान नहीं देते हैं, प्लीज, डियर, गार्टन में जाएं, मैं कॉफी बनाती हूँ, साथ पेस्ट्रीज पर लेकर आती हूँ, आप चले मैं जल्दी से लेकर आऊंगे मेरी जान, आप अब अब तक यहीं है, प्लीज, चले, देखो, हम इस तरह स्यादा खुश रहेंगे, सर और कुश लेंगे, लगता है आपको मेरी चॉइस से बहुत खुशी हुई, बहुत अच्छा था, मुझे बहुत खुशी हुई, नहीं मैं पेमिंट कर देता हूँ, खाना खाने दुबारा हूँगा, तुम्हें इसमें कोई शक नहीं होना चाहिए, मैं इंतिजार करूँगी, ओगे फिर दो हफ़ते बाद अदालत में मौलकात होगी, मिस्टर चिनार, ओके, देखो, तो प्राग के लिए कोई काम ढूड़ना है, ठीक है? तुम्हें तो प्राग में खुदी ढूड़ना था, और मैं उसे यहां से नहीं निकालूँगा, ये तो आप जान गए होंगे, अच्छा, फिर मिलेंगे, मैं तुमसे अकेले में कही मिलना चाह रहता, तुम्हें काल करना, ठीक है, तुम्हारे लिए एक सिप्राइज है, इजाज़त है? यार, अभी मैं सिप्राइज हो करा के मूट में नहीं हूँ, कमान चिनार, लाले को लाई हूँ, खाला भान जी कुछ वक्षाथ गुजारेंगे, मैंने सोचा, तिर हम कहीं खाना खाएंगे, तुम ऐसा मौक अपने हाथ से कैसे चाने नहीं सकते हो? फिर, लाले भी तो उदास है तुम्हारे लिए. चलो, अच्छा किया तुमने. ठीक है, तो फिर मैं इंतिजार करूंगी. हेलो, मिस्टर रोकान. अगर किसी और चीस की जरूरत ना हो तो मैं जा सकती हूँ. ओ, काफी टाइम हो गया, तुम जा सकती हो. फिर मैं चलती हूँ. हाँ, तो प्राग. अगर चाहो तो तुम्हारी सले से तुम्हें कोई चड़वास दे दू. नहीं फिलाल जरूरत नहीं है, शुक्रिया. ठीक है, अगर जरूरत हो तो बिला जिजक्के कह सकती हो. ओके बता दूँगी, गुड इवनिंग. उफ यार, ये नहीं जाएगी. मैं काम कर रहा हूँ. प्लीज उकान जी, सुबह से तुम्हें से बात नहीं कर रहे हो. ये कह एटी चूट है? आईसल, मैं काम कर रहा हूँ. और तुम भी ऐसे ही कर ओ, मुझे कोई फर्ग नहीं पढ़ने वाला. तुम हर वक्त काम करते हो, डियर. मगर शाम को मेरी तरफ तवज्ज़ जुरूर देते थे. कि तुम्हारे रूम में आ जाओं, तो प्राग तुम्हारा माइन चेंज कर रही है. अब क्या उसकी बारी है? आईसल, बातें मत बनाओ. तुम्हारी जैलिसी वरी बातें मुझे पसंद नहीं. ऐसा है? बगर तुम उसे कैसे देख रहे थे? मैंने देख लिया था. असल सबब क्या है, जानती हो तुम? मैं तुमसे तंग आ चुका हूँ. और वैसे भी तुम्हारा एक बॉइफरेंड तो था ना. जो चाहा, असल के लिए खेल खतम ना? ऐसा भी कहा जा सकता है. तुम्हें मुझे से क्या तवक्त थी? मैं तुम्हें पागलो की तना चाहूँगा? सोसाइडी के मारूफ वकी लोकान की बीवी बनना चाहती थी, ऐसा ही है? हैवान! इतना काफी है. मैं मीटिंग की तैयारी कर रहा हूँ. तुम जरा डॉकुमेंट्स तैयार कर लो, बहतर होगा. कोई तवक्कर नहीं, तुम्हारा काम असान हो. मीटिंग में मैं नहीं आऊंगी. देखो लाले, छोटी छोटी तेडी वेर्ज है, अरे देखो. अभी तो तुम ये पढ़ रही हो, खाला की जान. बाद में मैगजीन और रिसालों से ही तुम्हे इतना अरूज मिलेगा, कि फुर्सती नहीं मिलेगी. देखो ना, मैं तुम्हें बतारी हूँ. चलो, तुम्हारे प्यारे प्यारे खिलौने लाएंगे. आँ, काफी टाइम हो गया, शाम हो गई. चलो, इसे जल्दी से पहना दो, हमें फॉरन खाने के लिए निकलना है, ओके? ठीक है, यास्मीन मैडम. आँ, मेटी चोटी सी बेबी. चलो, आज जो तयार होते हैं. हेलो, यास्मीन. क्या हाल है तो प्राप? तुम बड़े थका देने वाले कामों में बिजी होगी, अखीनन. क्या बात है, यास्मीन? क्या चाहती हो? मैं तुमसे एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ. हम आज सुबह से लाले के साथ हैं. थोड़ी दिर बाद खाने के लिए नीचे जाएंगे. दरसल खाने के बाद मुझे लाले को छोड़ने जाना है. मगर एक काम निकल आया, मैं उसे आईशा के साथ अकेले नहीं भीजना चाहती. हम वही है, जिस होटल में मैं रह रही हूँ. तुमसे भी करीब है. तुम होटल का एट्रिस दे दो. बाई. मिसिस अमरॉद में आगया हूँ. मिसिस अमरॉद? मिसिस अमरॉद में आगया हूँ. मिसिर जी. मैं चानक डर गई. आप इतना डर जाएंगी मुझे अंदाजा नहीं था, I'm sorry आप ने कहा था मैं आता हूँ, मगर आप इतनी जल्दी आ गए मुझे अंदाजा नहीं था, पच्छानक आ गए तो क्या हो गया इस तरह आने से? मैं नहीं चाहती थी क्या आप मुझे, ऐसी हालत में देखें, फिकर बद करें, अभी तयार होती हूँ बाहर डाइने टिबल देखकर मुझे अंदाजा हुआ, आप कितनी सलीका शोहर हैं वाकिया आपको बहुत अच्छा लगा क्या आपको मेरी बात ने यकिन नहीं आ रहा मैं मुझे की बात नहीं करता, आप जानती है अच्छी तरह से हाँ लेकिन, जाइके के बारे मैं अपना उपिनियन, मैं सिर्फ खाने के बाद ही देता हूँ सब कुछ मैंने यही बनाया है जो आपके सामने है काईसरी वालों का उसूल है यह, वोनों किसी तरह बनाते है और आज मैंने पहली मरतबा बनाया है काश के ऐसी हालत में आप अपने आपको इतना ना ठकाती क्या अतनी बिरी निज़र आ रही हूँ मैं ओके, ओके, चेश करके आती हूँ प्लीज, आप अराम से बैठें मैं भी आती हूँ मुस्टर निज़र जी उफखाला की जान, देखो, इसमें से कितनी सारी आवाजे आ रही है हाँ, है देखो यह कितना अच्छ है, मज़ा आया तुमें चिनार आगया ओहो, देखो, अपने बाबा से कौन मिलने आया है, हाँ अरे, मेरी प्यारी बेटी, मुआ हम इतने मज़े से खेल रहे थे कैसा लगा, तुमें यह सुप्राइस, अच्छा लगा अरे, बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है आज की सारे थाकंदूर हो गई मेरी, मेरा प्यारा बच्छा, प्यारा बच्छा हम पूरा दिन घूमते फिरते रहें, जानते रो बहुत सारी शॉपिंग की, मैंने से बहुत सारी बुक्स पढ़कर सुनाई अच्छा फाकरी, इतना मजाया के कहीं तिक ही नहीं रही है ओ, थोड़ी सी सब्दी लग गई ये शायद, लाओ इधर तो स्वीटी, तुम इसे समझा लो जी ठीक है मैंने लाले के लिए डिनर में अलग से खाना बनवाया है और एगेनो वाले बिस्किट से मैंने होटी की इंतजामिया से पूछा मगर इनोंने का नहीं है फिर एपल फ्लेवर वाले मांगे लेकिन आज इसका फ्रेश बीम्स खाने का मूड है और मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारा फेवरिट खाना ओंडर किया मैं सूच रही हो हम लोग यहीं बैट कर खालेंगे बहुत जादा मज़ा आएगा तैंक यू तुम्हें बहुत अच्छा किया लेकिन ज़रूद नहीं थी आईशा है न नहीं मुझे मज़ा आ रहा है तुम्हें तो यादी होगा मैं तक्रीबन हर रोजी बाहर खाना खाने का कहती हो मुझे फूक लग गई है मैं अभी आती हो ताकि मैं अर्रेंजमेंट करवा सकू हम जल्दी जल्दी ऐसा किया करेंगे ठीक है ना चिनार यह हम सब के लिए अच्छा होगा हान जी जी वेटी गुड इवनिंग प्लीज बस अब जल्दी से हमारी टेबल रेडी करवा दीजे उधर आप से प्लीज मेरी एक रिक्वेस्ट है एक तो प्राक नाम की गेस्ट आएंगी प्लीज उन्हें बगएर पूसकेच की डारिक्थ हमारे पास ले आएगा, ओके? कुछ प्राब्लम तो नहीं है ना? ठीके मार्डम थैंक यू वेरी मच्च ओफ, मुस्चान अजीब खाने के बाद मैं बनाने वाली थी एई, यह मेरी भी तो जिम्हदारी है आपके हाथ सलामत रहें जम्रत मैट हो आप बहुत खबसरत लग रही है फिर तो खाना भी खा लेते हैं उसके बाद अराम से मैं सब कुछ समेट लोंगी, ठीक है ना? गुड इवनिंग मैं यहां यास्मीन से मिलने आई हूँ, उसका रूम कौन सा है? आप मिस्टो प्राग है ना? जी मैं ही हूँ हम आपका ही इंतिजार कर रहे थे, मिस्टी यास्मीन गाडन में है ओके चलिए खाना खाते ही कैसे सो गई देखा? ऐसे ही करती है खाना खाते ही मस्त हो के सो गई आईए आपका शुक्रिया